प्रेंडर नाम के एक आदमी की श्चोरी जिसे की परंग तोड करते हुए अपने बैड को गरम करना बहुत ही जादा पसंद है साथे साथ हम देखने वाले हैं कि वो एक दिन अपने रूम में अपने बैड पे लेट कर हिला रहा होता है और उसे ऐसा करते हुए उसकी बेहन देखे लेती है अब इन दोनों के बीच में आगे चलके इस मूवी में क्या होता है यही हम आज ही एक्सपनेशन में देखने वाला है तो यह देखने के लिए वीडियो केंट तक बने रहना और हमारे चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबादेना तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के हम लोग देखते हैं कि एक दिन ब्रेंडन मेट्रो से कहीं जा रहा होता है और हमें पता पड़ता है कि ब्रेंडन के जो दिमाग था उसमें हर टाइम सिर्फ गपागप के ही थोट्स चलते रहते थे यहाँ पर हम देखते हैं कि ब्रेंडन को एक लड़की देख रही होती है मैट्रों में और ब्रेंडन के दिमाग में उसे देखके भी गपागप के थौट साने लगते हैं अब वो लड़की यह जैसी स्टेशन आने वाला होता है तो अपनी स्टेशन पर उतरने के लिए खड़ी हो जाती है उसके साथ साथ ब्रेंडन में खड़ा हो जाता है और उसको गंदी नजरों से देखने लगता है उसे टच करने लगता है अब उसके हरकतों से परिशान आकर और वो लड़की नीचे उतर जाती है उसके साथ ब्रेंडर भी उतर जाता है कि ब्रेंडर को मिया कलीफा और जौनी सिन्स के सतसंग देखने की इतनी गंदिया अदत थी उसने अपने अफिस के लैप्टॉप में भी भईाही भः रा से और वो बातरुम में जाके कि उन्हें देखने एक बाद हमेशा हिला कराता था अब हम लोग देखते हैं कि ब्रेंडन को जिसका गिए एक बॉस था जिसका नम डैविड था हम देखते हैं कि इन दोरों की आपस में बहुत अच्छी पढ़ती थी गईविड बेंडन डेडन से कहता है कि हमें किलब में जाना ची है और यह लोग एक क्ल में जाते हैं यहाँ पर इन लोग को एक लड़की पसंद आती है बेसिकली वो लड़की डैविड को पसंद आते है तो डैविड उसको पुपौस करने के लिए जाता है पर वो लड़कियां पर ब्रेंडन को पसंद कर लिती है क्योंकि ब्रेंडन बातों के साथ राते भी रंगीली करना जानता था अब ये लोग वो इस लड़की की कार में बैठके चले जाते हैं और आजमान के नीचे ओपनली इंटिमेट होते हैं अपनी रात को रंगीन करने के बाद ब्रेंडन वापस अपने घर पे आता है और देखता है कि उसके घर का जो गेट है वो खोला पड़ा है वहाँ पर अंदर जाता हुसे लगता है कि कोई चोर उसके घर में घुसा है तो वो एक बैसबॉल का बैट उठाता है उसे मारने गले अब जैसे वो अपने बात्रूम में जाता है उसे पता पड़ता है कि वहाँ पर उसकी छोटी भेहन आयो ही है जिसका नाम सीसी है वो बेसिकली उसके एक स्टैप सिस्टर है आप गाइस क्योंकि जो सीसी थी वो चोरी छुपे ब्रेंडन के घर में आये थी कि CC का यहाँ पर एक concert था क्योंकि वो पेशे से एक singer थी वह वो यहाँ पर Brandon के room पे असलिया थी क्योंकि पिछले ही week उसने उसके boyfriend को छोड़ दिया था क्योंकि जो CC का boyfriend था वो उसे cheat कर रहा था तो वो उसे छोड़ कर अपने भाई Brandon के पास आ गई थी इा पर हमें पता पढ़ता है कि CC का यह concert था तो Brandon नहीं हापर देविट से कहता है की क्या तो मैं मेरे साथ एक concert में चलना चाहाऊगे मेरे पास free tickets देविड उससे कहता है कि आज तो हमें किलब जाना है और बेंडन उससे कहता है यह मेरी सिस्टर का कॉंसर्ट है और मैं तो मर साथ नहीं चल सकता मैं वहाँ पर जाओंगा तो डेविड भी उसके साथ चलने के लिए तयार हो जाता है अब कॉंसर्ट देखकर यह दोनों रोने जलके खाक हो गई थी यह उसकी फटके भी चार हो गई थी क्योंकि उससे डर लग रहा था कि उसका बहुत उसकी सिस्टर को ही पटा ना ले और उसका डर सच में बदल जाता है क्योंकि जो सीसी थी वो डेविड से पैच अप कर लेती है उसके साथ इंटिमेट होती है वो भ दूसरा चैनल बनाया है जहां पर मैं कुछ पॉपलर नाइम्स को एक्स्प्लेइन कर रहा हूं आप लोग कमेंट करके बताइए इस वीडियो में कि आप लोग को कौन सा नाइम पसंद है मैं उसकी एक्स्पनिशन आप लोग को अपने दूसरे चैनल पर दूँगा इस चैन उसकर सोच आती है अगले दरम दो को लेखते हैं ब्रेंडन को जो कि अपने ऑफिस में जाता है और डैविड के पास वह आता है तो डैविड उसे बताता है कि हमें तुमारे में फ्रेम से बहुत सारी सत्संग की वीडियो में है मिया कलीव आर जोनी संसकी हमें लगता है कि तो मारे के लिए से कलीग ने डाल दे होंगी इसके बाद हम देखे डैविड को एक कॉल आ जाता है और यहां से ब्रेंडन भी चला जाता है इसके बाद ओफिस में उसके मुलाकाद मरीन से होती है यह लोग एक रेस्टोरेंट में जाते हैं जहां पर इन लोग ऑच्छी bonding बॉनडिंग मनती है अब यहां पर इन लोग बात कर रहे होते हैं तब यहां पर ब्रेंडन को मरीन को देखके कुछ कुछ होने लगता है तो इह लोग बाहर गूमने के लिए फिर से चले जाता है हम लोग देखते हैं कि जो Brandon होता है वो Marine को अप्रोच करता है उसके साथ intimate होने के लिए पर Marine कहते हैं कि मैं अभी तयार नहीं हो तो Brandon वापस अपने घर पे आ जाता है घर पे आने एक बाद हम देखते हैं Brandon अपने रूम में मिया गलीफा के सत्संग को देखकर हिला रहा होता है और उसे ये करते हुए उसके सिस्टर से इसी देख लेती है और वो ये सब देखके बहुत ही ज़्यादा गुसे में आ जाती है और अपने समान को पैक करने लगती है अब वो ये बात जैसे ही Brandon से करती है इस बारे में बात तो Brandon में गुस्सा होके उसे अपने रूम से भगा देता है हम लोग देखते हैं Brandon अपने रूम से सारी सलसंग की वीडियो के हैसिट्स को निकाल रहा होता है और कबाडे में डाल रहा होता है अब हम लोग देखते हैं Brandon यहाँ पर मरीन के पास आता है और ये लोग एक होटल रूम में जाता है इंटिमेट होने के लिए और अपनी रातों को रंगीन करने के लिए हम लोग देखते हैं कि जो Brandon होता है वो पलंग तोड़ करने से पहले कहतो बहुत कुछ राता पर कर कुछ भी नहीं पाता क्योंकि हिलाने के वज़ाजे उसका जो बैंगन था वो मुड़ चुका था यानि कि उसमें उस जान नहीं थी हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर जो मरीन होती है वो से एंकरेज करते हैं और कहते हैं कि हम अगली बार अच्छे से करेंगे वैस Brandon अब घर पे आ चुका था और हम देखते हैं कि जैसे वो घर पे आता है तो CC उसे डाटने लगती है पिछली रात के बारे में जो कि उसने देखा था अब हम लोग देखते हैं कि Brandon अपने एगो को सैटिस्फाइक करने के लिए और अपने घर में डोमेनेंट बनने के लिए CC को अपने घर से बाहर निकलने के लिए कहता है और CC भी यह बात सुनकर रोने लगती है और कहते हैं कि मैं तुमारे अलावा इस सहर में मेरा कोई भी नहीं है और मैं तुमारे अलावा किसके पास जाऊंगी और Brandon नहीं मानता और उसे अपने घर से निकाल देता है अब उसी रात हम लोग Brandon को देखते है जिसका दिमाग बहुत खराब था तो फिर से वो एक स्ट्रिप कलब में चला जाता है एक मिया खलीफा को ढूणने के लिए और उसके साथ इंटिमेट होने के लिए यहाँ पर हम देखते है Brandon उसके लिए लड़की के साथ बैठा था एक कलब में और वो उसकी बिल्ली को छेड़ रहाता हम देखते हैं कि Brandon उस बिल्ली को छेड़ते हुए उसकी जो खुशपूती उसके बाइफरेंट को सुगा देता है जिससे कि उसका बाइफरेंट गुस्यमा जाता है और Brandon को बहुत जादा मारने लगता है अब हम लोग देखते हैं ब्रेंडन बहुत ज़्यादा पिट चुका था उसके खून निकल रहे थे अब हम देखते हैं Brandon अपनी हवस को सैटिस्फाय करने के लिए एक गे किलम में जाता है और एक गे के साथ इंटिमेट होता है उसे यहाँ पर CC का कॉल आता है पर वो कॉल को नहीं उठाता क्योंकि वो CC से बहुत ज़्यादा गुसा था और वो जो कॉल थी वो भी CC के ही थी हम लोग देखते हैं Brandon उस कॉल को नहीं उठाता और अपने दूसरे कामों में बिजी हो जाता है हम लोग Brandon को देखते हैं जो कि एक मेट्रो में वापस अपने घर के लिए जा रहा था पर हम देखते हैं कि मेट्रो एकदम से रुख जाती है और कहती है सब लोगों से नीचे उतरने के लिए और वहाँ पर कुछ पुलिस ओफसर्स आते हैं और कहते हैं कि आगे ही कादमी ने सुशाइड कर लिया है इसलिए मेट्रो आगे नहीं जा सकती है अब यहाँ पर Brandon को ये खबर सुनकर CC की चिंता होने लगती है और वो उसे कॉल मिलाता है पर CC का फोन नहीं मिल रहाता है पसंदेता है उसे कहता है कि मैं तुम्हें बाहर नहीं निकॉलंगा और तुम मेरे साथ ही रहोगी हम लोग देखते हैं Brandon को अपने आप पर बहुत ही ज़्यादा पस्तावा होता है कि मैंने अपनी सिस्टर से सब क्या क्या था और यहाँ पर हिलाने की वज़ह से मेरी जो ल आइटरों में जा रहा होता है जहाँ पर उसे फिरόσे वही लड़की मिया थी जो सीन की स्टार्टिंग में मिली थी ब्रेंड़न से फ्लट करने की कोशिश करते हैं इसके पास आके उसे अप्रोच करने की कोशिश करते हैं इसारों परmetro फैंन ब्रोटे साला बन चुका था औ आप लोग का बहुत इबहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं एक नई एक्सपरेंशन के साथ तब तक के लिए थैंक्स फॉर वाचिंग